हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम बनाने वाले हैं kurkuri bhindi। तो ये देखिए कितना क्रंची है ये और कितने क्रिस्पी है। ये रेसिपी आप एज अ स्टार्टर यूज़ कर सकते हो, आप इसे भिंडी की भजिया भी कह सकते हो। तो चलिए फटाफट देखते हैं इसे कैसे बनाया जाए। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे मैंने ना भिंडी ली हुई है। तो ये करीबन 250 ग्राम्स मैंने भिंडी ली है। इसे मैंने अच्छी तरीके से धो दिया है और साफ़ कर दिया है, पानी बिल्कुल भी नहीं रखा है इसके ऊपर, ज़रा भी पानी नहीं है। तो ये देखिए भिंडी के जो आगे और पीछे के हिस्से होते हैं उसे अच्छी तरीके से काट लेना है। और फिर आप भिंडी को है ना वन बाय फोर कर सकते हो। जैसे मेरे यहाँ पे जो भिंडी थी वो थोड़ी ब्रॉड थी, थोड़ी मोटी सी थी, तो मैंने उसे थोड़े देखिए पतले पतले स्लाइस कर लिए हैं। अगर आपकी इधर मीडियम साइज़ की है तो वन बाय फोर करोगे तो भी चलेगा। ये देखिए मैंने यहाँ पे वन बाय सिक्स किया है, तो आपको भी बिल्कुल इसी तरीके से सारी भिंडी को कर देना है। यहाँ पे हम सारी भिंडी काट लेंगे अभी। यहाँ पे हमारी भिंडी कट के रेडी हो चुकी है। अब हमें इसमें डालने हैं मसाले। तो लाल मिर्च और हल-, हल्दी पाउडर मैंने इसमें डाला है। साथ में मैंने इसमें थोड़ी सी कलौंजी पाउडर और गरम मसाला डाला है। कलौंजी के सीड्स लिए मैंने, पाउडर नहीं किया। थोड़ा सा कोरिएंडर पाउडर, थोड़ी सी कसूरी मेथी, चाट मसाला। यहाँ पे मैंने ना दो चम्मच चावल का आटा लिया था। अब यहाँ पे हम चार चम्मच जो है बेसन का आटा लेंगे। तो चम्मच देखिए जो घर पे हम खाना खाते वही वाला चम्मच मैंने लिया है। थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे। अब नींबू का रस ना हो तो आप चाट मसाला, आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे नमक, क्योंकि नमक डालने के बाद में ये पानी छोड़ने लग जाता है, तो लास्ट में हम ये डालेंगे। तो ये देखिए अब हम भिंडी को अच्छी तरीके से इसमें फ्राई कर लेंगे तेल में। तेल ऑलरेडी मैंने गरम करने रखा हुआ था साइड में। स्लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर देंगे। अब एक बाजू हमारी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है, तो मैंने यहाँ पे पलटी कर दिया था। इसे निकाल देंगे। हम जो और भी भिंडी का जो रेडी रखे हैं हमने, उसे हम फ्राई कर देंगे। तो क्या होता है ना कि जब आप नमक डालते हो तो थोड़ा पानी रिलीज़ होता है, तो ये थोड़ी सी मॉइस्चर आ जाता है उसमें। तो ये देखिए हमारी भिंडी बन के रेडी हो चुकी है यहाँ पे सर्विंग के लिए।
आप इसे एज अ स्टार्टर या फिर टी टाइम स्नैक्स के तौर पे भी खा सकते हो। थोड़ा सा चाट मसाला हम ऊपर से डालेंगे। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और मेरे वीडियोस आपको अच्छे लगते होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल का लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि आने वाली रेसिपीज़ की अपडेट आपको मिलते रहे। मैं इसे कर रही हूँ एंजॉय दाल चावल के साथ में। तब तक के लिए bye bye, see you on next video, bye bye.